जो गवावा प्लायंट आज देखाओंगा गवावा प्लायंट किस तरह से काटिंग का मालूँ में partial उतना ज्यादा इस्टिक होता है वो इस्टिक से ज्यादा फ्रूट मिलता है तो तो दोस्तो ग्वावा प्लांट साल में एक बार काटिंग करना पड़ता है जैसा मान लिजिए फेबरारी मार्च एप्रिल कीनो मेने काटिंग कर सकते हैं और बालसाद में जून जुलाई आगोस्ट अप लोगों का मर्जी है अब लोग काटिंग कर सकते हैं तो सो दोस्तों किस तरह से पहले इस्टिक का जो मुंडी होता है ओ मुंडी पे रोशी लेके बादने का है उसका बाद ओई रोशी खिच के नीचे को तरफ बान देना है बानने का बाद क्या करना है इस्टिक का जो मुंडी होता है ओ मुंडी से साथ से आठ इंची छोड़के जितना भी पात्ता है डाली में वो पात्ता छुड़ा के फेक देना फेक देना पड़ेगा खेक देने का दस से पनरा दिन बाद ऐसा नया इस्टिक निकलेगा वही इस्टिक से बहुत ज्यादा कलिया भी आ जाएगा भरपूर फ्रूट भी मिल जाएगा तो सो दोस्तो आप लोग वीडियो में देखा किस तरह से काटिंग होता है किस तरह से काटिंग करना है